मुर्वा पुलिस द्वारा सिंग्रॉली चिले में वाहन चोरों पर अब तक की सब से बड़ी कारवाई हुई है जिसमें करीब 20 लाग कीमत की 33 मोटर साइकल के साथ 4 आरोपी गिरफतार किये गए है सिंग्रॉली चिले में लंबे समय से सक्रिय मोटर साइकल चोर गिरो का परदाफाश करते हुए गिरो के चार सदस्यों को मुर्वा पुलिस ने किरफतार किया है उनके पास से चोरी की गई 33 नक मोटर साइकले बरामद हुई शुक्रवार को दोपहन में मोर्वा थाना परिसर में सिंग्रॉली पुलिस अधिकशक अभिजीत रंजन ने प्रेस कॉन्फरेंस के माध्यम से मामले का खुलासा करते हुए बताया कि मोर्वा, बर्गवा, माड़ा, शक्तिनगर, अनपरा, बीना, जैन्त, आदी, जगहों से यह चोर, शातिर, आना, तरीके से खड़ी बाइक को लेकर फरार हो जाते थे इसके लिए उन्होंने एक माश्टर चा भी बना रखी थी जिसकी मदद से वेबाइक का लॉक खोल कर मिंटो में बाइक पार कर देते थे निर्देशन वे अनुविभागे अधिकारी डॉक्तर क्रिपाशंकर दिवेदी के मार्डेशन में मौर्वा निरिक्षक नागेंर प्रताप सिंग दौरा एक टीम गठित कर बेजा गया बढगर निवासी दासाराम सिंग गौर एवं रामाशंकर सिंग गौर के आवास पर चापे मारी कर 11 मोटर साइकले बरामित की जिसके विशय में उनके दौरा कोई भी दस्तावेच पेश नहीं किया जा सका इसके बाद पुलिस की सकती से पूछताज के दौरान उन्होंने बाइक चोरी का जोर्म कुबूल किया एवं उनकी निशान देही पर मोर्वा निरिक् मना कर बाइक चोर गिरों के अन्य सदस्यों की धर पकड़ के लिए सिंग रॉली एवं सोन भद्र के विबिन थाना शेत्रों में च्छाबा मारी कर गिरों के कई सदस्यों द्वारा चोरी की गई 33 मोटर साइकल बरामित की जिसका बाजार मूल उन्नीस लाग चालीस हजार की मन पताए जा रही है मोटर सेकल बरामत हूँ बल्की दो अन्या आरोप्यों को भी गिरफतार किया गया है इनका नाम मैं बताना चाहूंगा राम डल्लू सिंगोड और सिपाही लाज सिंगोड ये सभी मोडवा द्वाना चत्री के ही रोने वाले हैं और एक वेक्ति इसमें से जबहने हैं वो चि